नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr. Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में हम चर्चा करेंगे दुनिया की सबसे बड़ी gaming कंपनी टेंसेंट के एक नए प्रोग्राम के बारे में। इसको नाम दिया जा रहा है मिडनाइट पेट्रोल और इसके तहत ये gaming कंपनी बच्चों को रात को वीडियो गेम खेलने से रोकने के लिए एक नई प्रकार की टेक्नोलॉजी लेकर आ रही है चाइना में। वैसे चाइना की सरकार पिछले दो सालों से gaming पर क्रैकडाउन करने की कोशिश कर रही है, लेकिन कुछ ना कुछ लूप होल निकाल लेते हैं बच्चे और अब फाइनली इन्होंने फेशियल रिकग्निशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने का इरादा किया है और देखते हैं कि इसके माध्यम से ये कैसे gaming को कंट्रोल कर पाते हैं। अब अगर आप मुझसे Unacademy पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे इस आईडी पर वहां फॉलो कर सकते हैं। अन्य सभी जगह महिपाल राठौड़ मेरा हैंडल है। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको pathfinder underscore UPSC Telegram channel पर मिल जाएगा। इस रविवार को Unacademy Combat आ रहा है, जिसमें आपको स्कॉलरशिप के अलावा इस बार बहुत सारे अट्रैक्टिव प्राइसेस जीतने का मौका है, जैसे कि Apple iPad, AirPods etcetera. Top 500 rankers के लिए कुछ ना कुछ गिफ्ट वाउचर्स हैं और scholarships तो हैं ही, तो इसमें हिस्सा लीजिए। लिंक आपको पहले कमेंट में मिल जाएगा, उस पर क्लिक कीजिए, इनवाइट कोड वहां मांगा जाए तो you can use this code. Gaming पर करे जा रहे इस क्रैकडाउन को चाइनीज मीडिया ने नाम दिया है मिडनाइट पेट्रोल। मिडनाइट पेट्रोल से क्या मतलब है? जैसे पुलिस रात को गश्त करती है शहरों में ताकि कानून व्यवस्था बनी रहे, असामाजिक तत्व खुलेआम सड़कों पर ना घूमें, वैसे ही अब gaming की दुनिया में रात को एक मिडनाइट पेट्रोल होगा। एक रेगुलेटरी अथॉरिटी है चाइना में जो gaming को कंट्रोल करती है, वो रात को ये चेक करेगी कि कौन बच्चा गेम खेल रहा है, क्या उम्र का बच्चा है जो गेम खेल रहा है। दुनिया की सबसे बड़ी gaming कंपनी टेंसेंट अपने गेम्स में फेशियल रिकग्निशन टेक्नोलॉजी डिप्लॉय करने जा रही है, जिसके माध्यम से वो रात को 10 और सुबह 8 बजे के बीच में बच्चों को वीडियो गेम खेलने से रोक देगी। ऑलरेडी चाइना में रात को गेम खेलने पर काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस हैं। पिछले साल नहीं 2019 में चाइना की गवर्नमेंट ने ये रूल लाया था कि अगर 18 से कम उम्र के बच्चे हैं तो वो रात को 10 और सुबह 8 बजे के बीच में गेम्स नहीं खेल सकते, और वीक डेज में ओवरऑल गेम खेलने का टोटल टाइम 90 मिनट है, इससे ज़्यादा नहीं, और छुट्टी के दिनों में सैटरडे संडे को 3 घंटे। तो ये रिस्ट्रिक्शंस 2019 से वहाँ पर लागू हैं, लेकिन बच्चे बहुत स्मार्ट होते हैं, वो अपने माता पिता की आईडी से लॉगिन करके 18 साल से ज़्यादा उम्र बताकर गेम्स खेलते रहते थे। दूसरी समस्या ये थी कि बच्चे अपने माँ बाप का क्रेडिट कार्ड गेम्स में इस्तेमाल करके बहुत सारा पैसा खर्च कर देते थे, तो उसमें भी सरकार ने वहाँ रिस्ट्रिक्शन लगा रखा है कि 8 से 16 साल की उम्र के बीच के बच्चे 200 युआन से ज़्यादा खर्च नहीं कर सकते एक महीने में, जो लगभग 2300 रुपये है, और 16 टू 18 में ये लिमिट बढ़ाकर 400 युआन है। इन रूल्स को सही तरीके से लागू करने के लिए चाइना की सरकार ने तब क्या कदम उठाया था कि जो भी गेम खेलता है उसको एक अकाउंट बनाना पड़ेगा और अकाउंट बनाने के लिए सरकारी आईडी का इस्तेमाल करना होगा। जैसे भारत में आधार कार्ड होता है, वैसे ही चाइना में भी एक आईडी होती है, उस आईडी के माध्यम से ही आप रजिस्टर कर सकते हैं और ये पूरा डेटाबेस सरकार के पास अवेलेबल है, तो सरकार देख लेगी कि कौन बड़ा है उम्र में, वयस्क है या फिर बच्चा है जो गेम खेल रहा है। लेकिन बच्चे क्या करते थे, अपने माँ बाप या बड़े भाई बहनों के आईडी से रजिस्टर कर लेते थे और मोबाइल फ़ोन में, और आराम से गेम खेलते रहते थे। तो ये वाला रिस्ट्रिक्शन जो है इतना कारगर सिद्ध नहीं हो पाया। तो अब जो ये नई टेक्नोलॉजी ला रहा है टेंसेंट, इसके बारे में जानने से पहले आप थोड़ा सा टेंसेंट के बारे में भी जान लो।
टेंसेंट की स्थापना 1998 में करी गई थी। ये कंपनी शेंजन में बेस्ड है। मैं पिछले कई वीडियोस में शेंजन का जिक्र कर चुका हूं। शेंजन चाइना के सबसे उभरते हुए शहरों में से एक है और वहां पर बहुत सारी टेक्नोलॉजी कंपनीज के हेडक्वार्टर हैं। टेंसेंट सबसे ज़्यादा फेमस है अपने एक मैसेजिंग प्लेटफॉर्म के लिए। तो इनका क्यू क्यू नाम का एक मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है जो फेसबुक से भी पाँच साल पहले आया था और काफ़ी बेहतरीन था। आज भी ये one of the largest messaging platforms में से एक है। लेकिन धीरे धीरे टेंसेंट gaming की दुनिया में आ गया और अब ये दुनिया का सबसे बड़ा गेम्स पब्लिशर है। खास करके जो मोबाइल पर गेम्स चलते हैं उसमें टेंसेंट के आसपास भी कोई नहीं है। दो सबसे पॉपुलर गेम जिनका नाम मेरे ख्याल से हर व्यक्ति ने सुन रखा होगा, PUBG और दूसरा फोर्टनाइट, ये दोनों को टेंसेंट ही पब्लिश करता है या फिर जो कंपनी पब्लिश करती है वो टेंसेंट के द्वारा ओन्ड है। अब टेंसेंट अपने मोबाइल गेम्स में फेशियल स्कैन टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट करने जा रहा है। तो अगर आप गेम खेल रहे होंगे तो पहले कैमरा आपके चेहरे को स्कैन करेगा और ये जांचेगा कि जो व्यक्ति रजिस्टर्ड है उस आईडी से क्या वही गेम खेल रहा है या फिर कोई और व्यक्ति गेम खेल रहा है। तो मान लो कि किसी ने अपने माँ बाप के आईडी से लॉगिन कर रखा है और चेहरा आ गया वहां पे बच्चे का, तो फिर गेम बंद हो जाएगा। तो इस प्रकार से एज चेक पॉसिबल है using the camera of the mobile phone. इस प्रकार का सुझाव एज फेशियल स्कैन का और भी कई ऐप्स के लिए बताया गया है पहले, जैसे कि जो शॉपिंग वेबसाइट्स हैं उनमें एडल्ट प्रोडक्ट्स के लिए वेरिफिकेशन इस प्रकार का कई बार सुझाया गया है। कुछ ऐप्स में होता भी है, सभी में नहीं होता। और कुछ गेम्स में टेंसेंट ऑलरेडी ये इंप्लीमेंट कर चुका है। जैसे एक गेम है ऑनर ऑफ किंग्स, उसमें ये फेशियल रिकग्निशन टेक्नोलॉजी 2018 से हो गई थी, क्योंकि कई सारे वीडियो गेम्स भी ऐसे होते हैं जिनमें एडल्ट थीम्स होती हैं, तो उनमें इस प्रकार का जो स्कैन है वो लागू कर दिया गया था। लेकिन अब ये टेक्नोलॉजी जो है ये अपने 60 मोस्ट पॉपुलर गेम्स में टेंसेंट लागू करने वाली है। तो टेंसेंट के वैसे बहुत सारे गेम हैं, लेकिन जो 60 मोस्ट पॉपुलर हैं उनमें ये टेक्नोलॉजी अब लागू करी जाएगी, धीरे धीरे रोल आउट करी जाएगी। और इसकी जानकारी रिसेंटली टेंसेंट ने दी अपने क्यू क्यू मैसेजिंग सर्विस के माध्यम से। ऑफिशियली इन्होंने इसको कहा है जीरो आवर्स क्रूजिंग। तो नाम वही है, जीरो आवर्स का मतलब है कि देर रात 12 बजे के बाद वाली जो क्रूजिंग है, जैसे पुलिस कार्स क्रूज करती हैं, ये यूएस की टर्मिनोलॉजी है, लेकिन अब एशिया के देशों में इसको पेट्रोलिंग कहा जाता है। तो चाइना की जो मीडिया है वो इसको मिडनाइट पेट्रोल कह रही है। अब आपके दिमाग में एक चीज़ ज़रूर आई होगी कि जो लोग कंप्यूटर पर, पीसी पर ये गेम्स खेलते हैं उनका वेरिफिकेशन कैसे होगा। तो देखो, जहां पर कैमरा अवेलेबल है वहां पर ये स्कैन हो जाएगा, जहां नहीं है वहां चाइना में इतनी दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि ज़्यादातर लोग चाइना में गेम अपने मोबाइल फ़ोन पर खेलते हैं। इनफैक्ट मोबाइल gaming चाइना में पश्चिमी देशों से भी ज़्यादा पॉपुलर है। पश्चिमी देशों में जनरली पीसी पर लोग गेम खेलते हैं इस प्रकार से, लेकिन चाइना में मोबाइल पर गेम खेलना ज़्यादा पॉपुलर है क्योंकि यहाँ पर स्मार्टफोन अवेलेबिलिटी बहुत ही अच्छी है। लेकिन फेशियल रिकग्निशन यहाँ भी पॉसिबल है अगर कैमरा हो तो, ठीक है। वैसे ये तो एक प्रोफेशनल सेटअप है, इस प्रकार का सेटअप हर किसी के पास नहीं होता। अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट बात क्या है यहाँ पर कि gaming डब्ल्यू एच ओ के द्वारा एक बीमारी घोषित करी जा चुकी है। 2018 में डब्ल्यू एच ओ ने कहा था कि gaming एक डिसऑर्डर है, एक बीमारी है जिसका इलाज भी जिसके इलाज करने की भी आवश्यकता पड़ सकती है अगर इसकी लत लग जाती है। तो World Health Organization formally recognise करता है gaming को as addiction, as a disorder.
2019 में यूनाइटेड किंगडम की एनएचएस ने तो बाकायदा gaming डिसऑर्डर को ट्रीट करने के लिए ट्रीटमेंट प्लान भी जारी कर दिया था कि ये बहुत ही रेयर डिसऑर्डर है जो हार्डकोर gamers हैं उनको होता है, लेकिन अगर उनको हो जाए तो उनको ट्रीट कैसे किया जाएगा उसके लिए पूरा प्लान उन्होंने जारी करके अपने सारे डॉक्टर्स को बताया था। चाइना में भी पिछले 10 सालों से gaming को लेकर बहुत डिबेट चल रहा है। माँ बाप देख रहे हैं कि हमारे बच्चे किस प्रकार से gaming के एडिक्ट हो चुके हैं, तो इसीलिए वहाँ पर भी सरकार पर दबाव है कि gaming को रिस्ट्रिक्ट किया जाए। माँ बाप कह रहे हैं हमारे बच्चों को चश्मे लग रहे हैं, आंखें खराब हो रही है और स्कूल में पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, ढंग से होमवर्क नहीं कर रहे हैं। तो सरकार ने फाइनली 2018 में ये तय किया कि एक तो नए गेम जो भी रिलीज होंगे उनको पहले एक रेगुलेटर जो है, सरकार की एक एजेंसी है, वो चेक करेगी और फिर उसको अप्रूव करके पब्लिक में लॉन्च किया जाएगा। तो सरकार ने gaming रेगुलेटर बना रखा है वहां पर बाकायदा, उसके थ्रू गेम्स जाते हैं और फिर ही वो अप्रूव होकर जनता उनको यूज कर सकती है, बच्चे उसे खेल सकते हैं। और दूसरी चीज 2019 में जो मैंने आपको नियम बताए वो ला दिए गए। अब एक चीज बहुत ही हैरानी भरी है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो gaming को एक डिसऑर्डर क्लासीफाई करता है, उसने पिछले साल कोविड नाइनटीन पैंडेमिक के दौरान ऑफिशियली ये बात कही थी कि लोग घर पर रहें और गेम खेलें। तो एक तरफ तो gaming डिसऑर्डर कह रहे हैं और दूसरी तरफ लोगों को गेम खेलने के लिए कहा जा रहा है। लेकिन ये बात बिल्कुल सही है कि गेम खेलने की जो प्रवृत्ति है वो बहुत बढ़ गई है। यूनाइटेड स्टेट्स का अगर आप डेटा देखो, स्टीम नाम की एक वेबसाइट होती है, उस पर लोग गेम खेलते हैं, तो एवरेज वहां पर 16 से 18 मिलियन लोग गेम खेलते थे लॉकडाउन के पहले, कोरोना वायरस के पहले। लेकिन आप मार्च 2020 के बाद स्पाइक देखो, 24 से 25 मिलियन लोग यहाँ पर गेम खेल रहे हैं। जैसे जैसे लॉकडाउन ओपन हुआ ये संख्या थोड़ी सी कम हुई, लेकिन अब फिर से सेकंड लॉकडाउन के बाद ये बढ़ती जा रही है। और अब यूएस में तो लॉकडाउन है भी नहीं, फिर भी वहां पर gamers की संख्या बढ़ चुकी है। मतलब 2019-20 का अगर आप लेवल देखो, 18-17 मिलियन से अब ये डायरेक्टली 24 मिलियन के आसपास पहुंच चुका है, यानी कि 2.5 करोड़ लोग वहां पर डेली गेम्स खेल रहे हैं। जाते जाते टेंसेंट से रिलेटेड एक और न्यूज़ है जो मैंने सोचा आपको बता देता हूं। तो टेंसेंट क्या कर रहा है कि चाइना के जो दो सबसे बड़े स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स हैं gaming के, उन दोनों को मर्ज करना चाह रहा है, लेकिन सरकार जो है वो ये मर्ज करने नहीं दे रही है। वहाँ का जो एंटी ट्रस्ट रेगुलेटर है उसने इसको ब्लॉक कर दिया है। तो वैसे अभी चाइना में पिछले 10 दिनों में कई टेक कंपनीज पर सरकार ने रिस्ट्रिक्शंस लगाए हैं, जैसे कि डीडी नाम की एक ऐप है वहाँ पर, जैसे हमारे यहाँ ओला उबर होते हैं वैसे वहाँ पर एक कैब की ऐप है, उस पर ऊपर भी सरकार ने बहुत रिस्ट्रिक्शंस लगाए हैं। तो कई टेक कंपनीज पर एक क्रैकडाउन सा चल रहा है पिछले 10 दिनों से चाइना में। फाइनली आप लोगों से मैं एक सवाल पूछता हूं, क्या आपको लगता है कि भारत में gaming को रेगुलेट करने के लिए एक प्रॉपर अथॉरिटी होनी चाहिए? और दूसरा, जैसे चाइना ने रूल्स बनाए हैं, क्या हमारे देश में भी ऐसे रूल होने चाहिए कि रात को 10 से सुबह 8 बजे के बीच में बच्चे गेम्स ना खेल सकें? आप लोगों का इसके ऊपर क्या कहना है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको इन दोनों टेलीग्राम चैनल्स पर मिल जाएगा। अगर आप यूपीएससी 2022 या 23 एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो Unacademy प्लेटफॉर्म पर भारत के बेस्ट टीचर्स से आप लाइव क्लासेस में पढ़ सकते हैं। यहाँ पर प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के कोर्सेज हैं। आइकॉनिक में आपको एक मेंटोर के द्वारा पर्सनल गाइडेंस दी जाएगी, ये बहुत बड़ा बेनिफिट है। इन सभी कोर्सेज को अवेल करते समय अगर आप महिपाल कोड यूज करेंगे तो आपको 10% फ्लैट डिस्काउंट यहां पर मिल जाएगा। ऑप्शनल के कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, लेकिन अगर आप ऑप्शनल और जीएस का कोर्स एक साथ अभी परचेस करते हैं तो you will get 45% discount till fourteen of July. तो ये प्राइसेस रहेंगी 1, 2 और 3 इयर्स के कोर्स सब्सक्रिप्शन की। आई थिंक ऑल इंडिया आपको इससे बेटर प्राइसिंग पूरे syllabus की तैयारी के लिए कहीं नहीं मिलने वाला है। तो ये एक बहुत ही सुनहरा अवसर है जिसका फ़ायदा आप लोगों को उठाना चाहिए। इन कोर्सेज को आप ईएमआई ऑप्शन पर भी अवेल कर सकते हैं। 20 किताबों का, जीएस की किताबों का एक सेट आपको इसके साथ फ्री मिलेगा। और भी बहुत सारे ऑफर्स चल रहे हैं जैसे कि एक्सटेंडेड वैलिडिटी और एक फ्री टेस्ट सीरीज जिसमें प्रीलिम्स और मेंस दोनों के टेस्ट कवर्ड हैं। अन्य कुछ ऑफर्स भी हैं, इनको आप पॉज करके यहाँ पढ़ सकते हैं। जैसे ही आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं आपको एक बैच ज्वाइन करना है और आपकी पढ़ाई रेगुलरली एक टाइम टेबल के साथ आगे चलती रहेगी। हमारी 3 फ्री टेस्ट सीरीज हैं, उनका फायदा उठाइए। Use this code to unlock the test series. Thank you very much for watching this. Have a great day.